श्री गंगानगर की जिला कलेक्टर रुकमनी रियार सियाग की गाड़ी फसी पानी में नमशकार मैं हूं सुमेश ता विश्णोयर आप इस समय देख रहे हैं लाइफ ट्रॉपल आसे न्यूज इस समय की बड़ी खबर बीका ने समभाग के श्री गंगानगर जिले से आ रही श्री गंगानगर जिले की कलेक्टर रुकमनी रियार सियाग की गाड़ी अंडर ब्रेज के अंदर पानी में फस गई हम आपको बता दे बसाथ से हुए श्री गंगानगर में नुकसान का जाइजा लेने के लिए रुकमनी रियार सियाग अपनी गाड़ी में निकली थी अंडर ब्रीज से तीन पूली की ओर जा रही थी और उन्हें आसपास के लोगों ने मना भी किया था कहा था कि अंडर ब्रीज के अंदर बहुत अधिक पानिया आँ वहां से ना निकले लेकिन फिर भी वह अंडर ब्रीज के अंदर चली गए जिसके बाद में उनकी गाड़ी पानी में ही फस गई और फिर उन्हें रेस्क्यू किया गया हम आपको बता दे श्री गंगनगर जिले में बीते तीन दिनों से भारी बारिश हो रही है जिसके चलते पूरे शेयर की हालात खराब हो चुकी है और सेना की मदल से युद्सतर पर कार्य किया जा रहा है आए हमारे साथ में हमार समवाद अता सुमित विश्नोई श्री गंगनगर से जुड़ चुके हैं सुमित हम आपसे जाने का प्रयास करेंगी कि श्री गंगनगर में किस तरह के हालात बने हुए हैं जिसमेस्ता कल के मुकाबले आज थोड़ी से हालात ठीक श्री गंगनगर में भारी बारिश के कान जो है अंडर ब्रीज के अंदर पानी भर गया था और रुकमनी रियार सियाग जो हालात का जायजा लेने के लिए अंडर ब्रीज से जा रही थी तभी उनकी गाड़ी अंडर ब्रीज में फस गई और जिसके बाद उन्हें पानी से निकाला गया और तभी ये जो वीडियो है ये इंटरनेट पर वाइरल हो गया और जिसके बाद में आप देख रहे हैं कि किस तरीके से जो कलेक्टर की गाड़ी है वे पानी में फस गई है और हम आपको ये भी बताना चाहेंगी कि भारी बारिश के कारण जो है श्री गंगनगर में पानी काफी अधिक भर गया था जिसके कारण सेना भी बूलानी जो है जाइजा लेने के लिए पहुंची इस थी सभी हालात का तब ही उनकी गाड़ी जो है अंडर ब्रिश के अंदर पानी में फस गई धन्यवाद सुमीत आपकी जानकारी के लिए तो आप देख पारे हैं कि किस तरीके से श्री गंगनगर जिले में भारी बरसात की कान बेहत अधी नुकसान भी हुआ है और सामने आप देख पारेगी कितने अधिक जो है यहाँ पर पानी भर गया और जिसका जाइजा लेने क लिए रुकमनी रियार सियाग जो अपनी गाड़ी में निकली थी तब ही उनकी गाड़ी जो है अंडर ब्रीज के अंदर पानी में फस गई